Hello everyone, I am Dr. Rukmani Sharma and in today's video we are going to have the practice worksheet of nouns. Let us start. In this practice worksheet, first of all we are going to discuss common nouns and proper nouns. इसके यहाँ पर एक्सरसाइज दी गई है, तो इससे हम जानेंगे कि हमें कितना पता है कि कॉमन नाउन कौन से होते हैं और प्रॉपर नाउन्स कौन से होते हैं। आपने मेरी इससे पहली वीडियो तो ज़रूर देखी होगी जिसमें मैंने नाउन्स और काइंड्स ऑफ नाउन को एक्सप्लेन किया है। नहीं देखिए तो ज़रूर देखिए उसे। यहाँ मैं इतना आपको बता देती हूँ कि प्रॉपर नाउन नेम्स होते हैं, और जैसे किसी का भी नाम है, पर्सन, प्लेस और थिंग। और जो कॉमन नाउन्स होते हैं वो उस चीज़ को, उस जनरल चीज़ को जिस नाम से कह के हम बुलाते हैं वो कॉमन नाउन होते हैं। जो पर्टिकुलर नाम होता है, विशेष नाम होता है, वो प्रॉपर नाउन होता है। प्रॉपर नाउन की दूसरी पहचान ये भी होती है कि वो हमेशा फर्स्ट लेटर से ही शुरू होते हैं, उनका फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है, कैपिटल लेटर से शुरू होते हैं। Let us start. तो चलिए पहले हम कॉमन नाउन्स देखते हैं। Road, hospital, bathing, tiger, colony, watch, mountain, summer, ये सब के सब क्या हैं? कॉमन नाउन्स हैं। अब इसके बाद हम प्रॉपर नाउन्स देखते हैं। Himachal, Akbar, Smita, Mahanadi, Saket, France, green, Miss Ghosh, ग्री प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट के बारे में आप सोच सकते हैं कि ये कॉमन नाउन है या फिर आ, ये प्रॉपर नाउन है। ये यूज़ करने पे डिपेंड करता है। अगर कहीं पे आपने किसी कंट्री के केवल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही लिखा है तो वहाँ पर ये प्रॉपर नाउन माना जाएगा। और अगर आप यूँ कर, ये करते हैं कि every organisation has a president, तो वहाँ ये कॉमन नाउन नहीं होगा, क्योंकि वहाँ हम जेनरिक जनरल वे में यूज़ कर रहे हैं। और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जब बता रहे हैं तो वो स्पेसिफिक यूज़ कर रहे हैं। और कॉमन नाउन में रेडियो और वॉच भी कॉमन नाउन में ही आते हैं। अब चलिए, ये प्रॉपर नाउन की प्रैक्टिस के लिए है। यहाँ आप जानते हैं कि इसमें नेम बताने हैं और नेम क्या होते हैं, वो होते हैं प्रॉपर नाउन। तो नेम टू कंट्रीज़, कंट्रीज़ मैंने यहाँ इंडिया और चाइना लिखा है। आप यहाँ पर पाकिस्तान और जर्मनी, इटली, कोई भी कंट्री का नेम राइट कर सकते हैं।
इसके बाद name two famous monuments abroad. Abroad से मतलब है कि जो विदेश के हैं, बाहर के हैं, फॉरेन कंट्री। तो लीनिंग टावर ऑफ पीसा और स्टैचू ऑफ लिबर्टी, इनके अलावा पिरामिड्स और गीजा, जो भी आपको इस तरह के आते हैं आप उनके नेम यहाँ पर राइट कर सकते हैं। नेम टू स्टोरी बुक्स, तो स्टोरी बुक्स में यहाँ पर हमने, यहाँ पर ये मैंने दूसरी किताबें लिख दी हैं, जस्ट बुक्स लिखी हैं, बाइबल और गीता। लेकिन स्टोरी बुक्स के लिए आपको पंचतंत्र और जंगल बुक ये आप इसमें लिख सकते हो, और किसी भी स्टोरी बुक का आपको पता है तो वो आप राइट कर सकते हैं। नेम टू माउंटेन पीक्स, तो माउंटेन पीक्स में माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, के टू, तो ये कोई भी आप इसमें से माउंटेन पीक का नेम राइट कर सकते हैं। Name two sports, cricket, hockey, football, volleyball, you can write any name. अब यहाँ पर एक लिस्ट दी है जिसमें एक लिस्ट में proper noun दिए हैं और दूसरे में कॉमन नाउन दिए हैं। इससे आपकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। आपको करना क्या है कि कॉमन नाउन को प्रॉपर नाउन से मैच करना है। ओके, तो फर्स्ट नंबर पे है टेलीविज़न चैनल, तो सी पे कलर्स, आप जानते हो टीवी चैनल है। कंट्री से ये आप देख रहे हो ई पर चाइना, मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं alphabetic number. Mountain peak G Mount Everest, ये आप जानते हो नेम है। सिटी यानी कि H Mumbai. Girl A Saina Nehwal एक अच्छी प्लेयर हैं, गर्ल हैं वो। मैन अभिनव बिंद्रा, ये चेस के प्लेयर हैं, नेम है ये। कार एफ पर लिखी है फोर्ड फिएस्टा। और बिल्डिंग ये बी पे है, पार्लियामेंट हाउस बिल्डिंग है। न्यूज़पेपर जे पे है द टाइम्स ऑफ इंडिया। और बुक आई पर है गुलिवर्स ट्रेवल्स। तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि प्रॉपर नाउन और कॉमन नाउन क्या होते हैं। अब हम कलेक्टिव नाउन की बात करते हैं, यानी कि ग्रुप। ग्रुप याद रखो, ये टीम एक प्लेयर को नहीं कहेंगे, फ्लॉक एक शीप को नहीं कहेंगे, तो ग्रुप को ही कहा जाता है। तो बस यही कलेक्टिव नाउन होते हैं। तो a team of players, a flock of sheep, an army of soldiers, a pack of wolves, यानी कि वुल्फ का प्लूरल नंबर वोल्व्स होता है, अ क्लास ऑफ स्टूडेंट्स। अब चलिए practice. A crowd of people were waiting for the magistrate. तो जब एक सारे लोग किसी एक चीज़ की वेट कर रहे हों तो वो क्राउड कहलाता है, और इस, मतलब तितर बितर हों, डिस्पर्स्ड हों, तो वो मोब कहलाती हैं, क्राउड आएगा। Radha climbed up a flight of stairs, जो स्टेयर्स का ग्रुप होता है ना जिसे जीना बोलते हैं, तो वो फ्लाइट कहलाती है। The old man was carrying a bundle of sticks on his head, तो स्टिक्स का ग्रुप बंडल कहलाएगा। A fierce pack of wolves attacked a herd of cattle. Wolves के एक बड़े खूंखार झुंड ने कैटल के हर्ड, हर्ड भी आ, वही होता है, कलेक्टिव नाउन होता है, झुंड पर अटैक कर दिया। A band of musician, musicians का बैंड होता है, were playing in the orchestra. A litter of puppies, जो पपीज़ का झुंड होता है उसे लिटर बोलते हैं, were playing in the park. The tourist were attacked by a tribe of natives in Zambia. Natives क्या होते हैं? जो वहाँ के मूल निवासी होते हैं। हमारे यहाँ भी बहुत सारे ट्राइब्स हैं ना, तो वो नेटिव्स हैं उस जगह के। तो जाम्बिया में नेटिव्स के ट्राइब ने ट्राइब के द्वारा टूरिस्ट पर अटैक कर दिया गया। An angry mob gathered at the accident site. अब एक गुस्से से भीड़, तो नेचुरली सभी गुस्से में इधर उधर किसी एक एंगल चीज़ पर फोकस नहीं कर रहे हैं, तो वो मॉब कहलाएगी क्योंकि तितर बितर खड़े हैं। The platoon of soldiers gathered at the border. यहाँ प्लेटून इसलिए यूज़ हुआ है क्योंकि एक यूनिट, जो एक यूनिट होती है उनकी, उसे प्लेटून बोलते हैं। वो बॉर्डर पर सोल्जर्स की एक प्लेटून इकट्ठी हो गई। The university has a library of books. Books के ग्रुप को तो आप जानते हैं कि लाइब्रेरी बोलते हैं फॉर द स्टूडेंट्स. अभी और आपको कलेक्टिव नाउन की प्रैक्टिस करनी है। इस एक्सरसाइज में फर्स्ट लेटर दिया हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग आपके लिए और इजी हो जाएगा। तो उस लेटर को भी आपको नोटिस में लेना है, उससे ही पूरा वर्ड बनेगा। अ स्यूट, पहले तो इसे बोलना चाहिए कि स्यूट, ये सूट नहीं है, इसमें ई लगा है। अ स्यूट ऑफ फर्नीचर, जो फर्नीचर का एक ग्रुप है उसे स्यूट बोलेंगे। अ क्विर ऑफ एरोज, आपने देखा होगा ना, रामचंद्र लॉर्ड राम है तो उनके पीछे जो बाण रखने वाला, तीर रखने वाला जो एक होता है उनके बैक साइड पे, उसे क्विर बोलते हैं। अ ब्रूड ऑफ चिक्स, जो चूजे होते हैं उनका झुंड ब्रूड कहलाता है। अ प्लैग ऑफ टूरिस्ट, और टूरिस्ट का प्लैग होता है। अ कॉयर ऑफ सिंगर, सिंगर्स का कॉयर होता है, म्यूजिशियंस का बैंड होता है। A staff of servants, servants का staff. Company of actors, actors की company. A horde of savages, savages wild people, uncivilised people, असभ्य जंगली लोग, उनका होर्ड होता है। अ क्लम्प ऑफ ट्रीज, पेड़ों का झुंड होता है, clump. A tuft of grass, grass का टफ्ट होता है। अ लिटर ऑफ पपीज, पपीज का litter. A school of dolphin, ये तो याद रहेगा, डॉल्फिन का झुंड स्कूल कहलाता है।
अब देखिए हम बात करते हैं abstract noun की। abstract noun आप पहले तो ये जान लीजिए होता क्या है। abstract noun जिसे हम टच नहीं कर सकते और जिसे देख नहीं सकते, केवल अनुभव कर सकते हैं, वो होता है abstract noun. तो चलिए बात अब ये हम यहाँ पर एक्सरसाइज देखते हैं। इस एक्सरसाइज में आपको अपोजिट राइट करने हैं, यहाँ से सेलेक्ट करके वो मैंने राइट कर दिए हैं। अब इनको समझिए ध्यान से। हेट्रेड मतलब नफरत, घृणा, love, death birth, failure success यानी कि सफलता, फेलियर असफलता, रूडनेस अभद्रता और पोलाइटनेस, पोलाइटनेस विनम्रता, पॉवर्टी गरीबी, वेल्थ धन दौलत, डिसऑनेस्टी बेईमानी, ऑनेस्टी ईमानदारी, डिजीज बीमारी, हेल्थ स्वास्थ्य, वीकनेस कमजोरी, स्ट्रेंथ ताकत, अगलीनेस बदसूरती, ब्यूटी सुंदरता, एरोगेंस बदतमीजी, मॉडेस्टी नम्रता, शालीनता, इनोसेंस भोलापन, गिल्ट अपराध, इनोसेंस को निर्दोषिता भी कह सकते हैं, जेनरोसिटी उदारता और सेल्फिशनेस मतलबीपन और स्वार्थी, स्वार्थीपन, स्वार्थ, स्वार्थ कह सकते हैं आप इसको हिंदी में। अब यहाँ पर भी देखो इसी की प्रैक्टिस है abstract noun की। अगर आप इ-, इस पूरी एक्सरसाइज को ध्यान से देखेंगे आपको एकदम से बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। The rose has a sweet fragrance, खुशबू को कहते हैं। पंक्चुअलिटी यानी कि समयबद्धता, टाइम पे काम करना। Punctuality is a good habit. Face the trouble, यहाँ फेस का मतलब चेहरा नहीं है, सामना करो। Face the trouble with a smiling face, smiling face से देखो दूसरे वाले फेस का मतलब चेहरा है, इसका मतलब क्या है, सामना करना यानी कि कन्फ्रंट। मुसीबतों का सामना स्माइलिंग फेस से करो। The patient received the treatment from a doctor, doctor से पेशेंट ने इलाज लिया। अब जितने भी वर्ड मैंने पढ़े, खुशबू देखो आपको दिखती नहीं है ना आप टच कर सकते हैं, पंक्चुअलिटी ना दिखती है ना टच हो सकती है, ट्रबल मुसीबतें ना टच हो सकती है ना दिखती हैं, ट्रीटमेंट भी ना दिखता है ना हम टच कर सकते हैं। अगर कोई को इंजेक्शन दे रहा है तो आपको तो इंजेक्शन दिख रहा है ना, तो उसको आप उसका नाम ट्रीटमेंट थोड़ा ना रख देंगे, उसका तो इंजेक्शन होगा। तो आगे और भी देखिए और इस तरीके देखिए कि हाँ पहचान अपने दिमाग में सेट करिए कि ये चीज़ें टच हो सकती हैं या नहीं हो सकती हैं, दिख सकती हैं नहीं दिख सकती हैं। ऑलवेज स्पीक द ट्रुथ, हमेशा सच बोलो। लाइफ इज फुल ऑफ हैप्पीनेस, जीवन खुशियों से परिपूर्ण है। हेल्थ इज वेल्थ, स्वास्थ्य ही सबसे बड़ा धन है। द जजेस गिव जस्टिस, जो जजेस होते हैं वो न्याय देते हैं। Water is necessary for life, water life के लिए ज़रूरी है। King Solomon was famous for his wisdom, wisdom बुद्धिमानी के लिए फेमस थे किंग सोलोमन। अभी एक और एक्सरसाइज है, इसमें हमें बनाने हैं abstract noun एडजेक्टिव से।
तो मैं यहाँ पर पहले सेंटेंस तो लिखा है what quality does a wise man possess, लेकिन हम पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ेंगे, केवल मैं वो एडजेक्टिव ही रीड कर रही हूँ। वाइज, विजडम, पेशेंट, यहाँ पेशेंट का मतलब मरीज नहीं है, पेशेंट का मतलब धैर्यवान भी होता है, जिसमें बहुत ज़्यादा सब्र होता है। तो पेशेंट मैन यानी कि धैर्यवान व्यक्ति, तो उससे बनेगा पेशेंस। एंग्शियस चिंतित, एंग्जाइटी चिंता, ब्रेव बहादुर, ब्रेवरी बहादुरी, एंग्री क्रोधित, एरोगेंस यानी कि गुस्से में किया हुआ बदतमीजी का व्यवहार या एंगर, दोनों में से कोई भी राइट कर सकते हैं। क्रूअल क्रूअल्टी और लेजी का लेजीनेस। अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट। कोवर्ड, कोवर्ड का मतलब होता है कायर, और कायर से बनता है कायरता, कवर्डिस। हम्बल विनम्र, ह्यूमिलिटी या हम्बलनेस, दोनों में से कोई भी राइट कर सकते हैं, विनम्रता। इनोसेंट यानी कि निर्दोष, भोला भाला, और इनोसेंस भोलापन या निर्दोषिता। अब I think कि आपको बहुत अच्छे से abstract noun दिमाग में आपके सेट हो गए होंगे, समझ में आ गए होंगे। अब मटी-, material noun देखिए आप, मटेरियल नाम से ही पता चलता है सब चीज़ें इस दुनिया में किसी ना किसी चीज़ की बनी हुई हैं। आपका रिमोट प्लास्टिक का बना है, टेबल वुड की बनी है, और आप की अगर आप यूटेंसिल देखेंगे तो कोई स्टील का बना है, क्रोकरी देखेंगे चाइना क्ले की बनी है। तो यही चीज़ें मटेरियल जो चीज़ें हैं जिनसे बनी हुई हैं, चाहे आपके क्लोथ हो, चाहे आपकी बिल्डिंग हो, कुछ भी हो, तो ये सारे material noun में आते हैं। तो यहाँ चलिए कुछ एक्सरसाइज करते हैं, आप, आप प्रैक्टिस करके और अच्छे समझ में आ जाएगा। यूटेंसिल्स आर मेड ऑफ, किसके बने होते हैं? Steel. Windows are made of wood. Ornaments कहते हैं ज्वेलरी को, are made of gold. Toys are made of plastic. Frocks are made of cotton. Iron की तो कोई फ्रॉक नहीं होती ना, वुड की होती है। ब्लैंकेट यानी कि कंबल are made of wool. Books are made of paper. Sweets are made of sugar. Tyres are made of rubber. Tumblers, आपने लैब में आप देखेंगे जब तो वहाँ पे टम्बलर रखे हुए होते हैं ग्लास टाइप, तो वो ग्लास के बने हुए होते हैं। अब ये लास्ट एक्सरसाइज है, ये कंपाइल्ड एक्सरसाइज है, इसमें आपके फाइव के फाइव जितने भी काइंड्स हैं उनकी प्रैक्टिस है। तो इसमें कॉमन नाउन के लिए कॉम, सी ओ एम, प्रॉपर के लिए प्रो, कलेक्टिव के लिए C O double L, abstract के लिए ए बी एस और मटेरियल के लिए मैट यूज़ किया गया है शॉर्ट में। आपको सेलेक्ट करने हैं कौन सा क्या है। It is a delight to watch the galaxy of stars on a dark night. तो डिलाइट खुशी को कहते हैं, ये abstract noun हुआ। गैलेक्सी ऑफ स्टार्स, अगर ये मिल्की वे नाम होता तब तो प्रॉपर नाउन होता, अब ये कॉमन नाउन है।
स्टार्स कॉमन नाउन और नाइट, नाइट को हम देख नहीं सकते तो ये abstract noun है। Second, a bunch of grape fell on the ground, तो इसमें जो बंच है वो आप देख रहे हैं, इसको अंडरलाइन नहीं किया, इसको आप खुद कर लीजिए। बंच कलेक्टिव नाउन है और ग्रेप्स प्रॉपर, ये प्रॉपर नाउन है क्योंकि फ्रूट का नेम है ये प्रॉपर नाउन, और ग्राउंड ये कॉमन नाउन है, स्टॉर्म एब्स्ट्रैक्ट दिखता नहीं है, और वाइन कॉमन नाउन है, बेल को कहते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट है after a long captivity, captivity होता है कैद, कारावास, the prisoner rejoice at the freedom. Captivity कैद नहीं दिखेगी तो abstract noun, prisoners common noun है, कैदी को कहते हैं, और फ्रीडम abstract noun है, आज़ादी हमें दिखती नहीं है। My shirt is made of cotton, तो शर्ट कॉमन नाउन है, कॉटन मटेरियल है, कॉटन की बनी हुई है, और कॉटन प्लांट्स ये तो कॉटन ही हो गया, और जो प्लांट्स है वो कॉमन नाउन है, और फील्ड्स भी कॉमन नाउन है। Mrs Sharma was presented an expensive diamond necklace by her husband on their wedding anniversary. Mrs Sharma name है तो प्रॉपर नाउन होगा। इसके बाद डायमंड मटेरियल है, नेकलेस कॉमन नाउन है, हस्बैंड भी कॉमन नाउन है, और वेडिंग एब्स्ट्रैक्ट और एनिवर्सरी भी abstract noun है। आई होप कि आपको ये एक्सरसाइज बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी और आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, आपको तभी और वीडियो मिलेंगी। Thank you.